मंदिर में घुस फैरा रहे थे देश्चत, बच्चा रोया तो गुसा आई पिता ने जड़ा आतंकी को थपड़, आप मंदिर में पूजा करने गए और अचानक आतंकवादी आपके सेमने आ जाए तो सोचिए आपका क्या हल होगा, ठीक ऐसा ही कुछ महाराष्ट के दूले क मंदिर फॉल में हुआ, यहां उस समय चीप पूकार मच गई जब आतंकवादी हाथ में राइफल लेकर घुज गए, इससे यहां मौजूद लोग सहम गए और बच्चे डर कर चीखने लगे, इतना ही नहीं, अपने बच्चे को रोता देख, एक नाराज पिता ने आतंकव मंदिर करना पड़ा भारी, 6 अगस को स्वामी नाराण मंदिर में पुलिस वाले आतंकी हमला होने की तैयारी का जाईजा लेने के लिए मौग्डिल कर रहे थे, उस समय बड़ी संक्या में परिवार वने अपने बच्चों के साथ मौजूद थे, डबे आतंकवादी मूपर कप्रा बांधे और हाथ में राइफल लेकर घुसा आए, डबे आतंकवादी को बंदूकों के साथ घुसा दे, मंदिर में मौजूद लोग सहम गए और बच्चे डर कर चीकने लगे, और एक नागरी को बंदक बना देख, मंदिर में चीप पुकार मचने लगी, डर से बच मौके पर मौजूद पुलिस वालों ने बीच बचाव किया, नाराज शक्स को पुलिस वाले समझा कर दूर ले गए, जब आदमी को बताया गया कि यह एक मौकडिल थी, किसी भी आतंकवादी घटना के समय आम नागरीकों को बचाने के लिए अभ्यास किया गया था, इसके के बाद उसका गुसा शांत हुआ, वही मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि पुलिस के इस मौकडिल के कारण सबी लोग बेहर डर गए थे, इस घटना से एक बच्चा काफी सहम गया, मंदिर में पुलिस के आचानक मौकडिल करने और फिर थपर मारने की घटना से थ साथ मिलकर शहर के स्वामी नार्ण मंदिर की कैंटीन में मौकडिल की थी, पुरी समय समय पर इस तरह का मौकडिल करती रहती है, ताकि उसे आतंकोदियों से निपटने की त्यारी करने का पूरा मौका मिल जाए, बने रहे हमाई साथ रेडिय हिंदुस्तान पर सबको सिखा पेड़ लगाएं सब को सिखाएं जल बचाएं